Agnipath को लेकर तीनों सेना प्रमुखों से मिलेंगे आज PM Modi. Agnipath Agnipath Agnipath, ये शब्द आप लोग भी कई दिनों से सुन रहे होंगे। पहले ये फेमस था फिल्म के नाम से और इस समय ये फेमस है मोदी सरकार की नई सेना योजना से। इस योजना के तहत जिन युवाओं को अग्निवीर बनना है वही इस योजना से नाराज होकर पूरे देश भर में प्रदर्शन कर रहे हैं और प्रदर्शन भी ऐसा कि कई सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। जगह जगह ट्रेनों को fook दिया गया, रोड पर बसें जला दी गईं, कई जगह इन सब से भी बात नहीं बनी तो पुलिस स्टेशन तक को नुकसान पहुंचाया गया। लेकिन इस चीज को देश के युवाओं को भी समझना होगा कि ऐसा करके वो किसी और का नहीं अपना ही नुकसान कर रहे हैं। सरकार और सेना दोनों की तरफ से ही प्रदर्शनकारियों को समझाने के बहुत से प्रयास किए गए हैं और इस योजना में थोड़े बहुत बदलाव भी किए गए हैं। इसी सिलसिले में आज PM Modi तीनों सेना प्रमुखों से मुलाकात करेंगे। इस मुलाकात में तीनों सेना अध्यक्ष सेना की नई Agnipath योजना को लेकर उन्हें ब्यौरा देंगे। इससे पहले योजना को लेकर हो रहे विरोध के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को कहा कि कई फैसले शुरुआत में गलत लग सकते हैं, लेकिन बाद में यही राष्ट्र निर्माण में मदद भी करते हैं। विरोध के चलते गृह मंत्रालय ने अग्निवीरों के लिए केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल और असम राइफल्स में भी 10% नौकरी आरक्षित यानी रिजर्वेशन फिक्स कर दिया है। सीएपीएफ और असम राइफल्स में अग्निवीरों को आयु सीमा में तीन साल तक की छूट भी दी गई है। इसके साथ साथ हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने भी ऐलान कर दिया है, जो अग्निवीर चार साल देश की सेवा करके लौटेंगे उन्हें हरियाणा सरकार गारंटीड तौर पर सरकारी नौकरी देगी। सरकार ने यह तो साफ कर दिया है कि इस योजना को वापस नहीं लिया जाएगा, लेकिन अब देखना यह होगा कि सरकार देश के फ्यूचर अग्निवीरों को इस योजना के बारे में समझा कैसे पाएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें।